नमस्कार मैं उस्मेलनसारी और आप देख रहे हैं यूटी लाइफ अंडर रिट नियूज तुर्वात करते हैं इस वक्त की छोटी बली खबरों से खबर उत्तर प्रदेश के जनपत बहराईच मामला उत्तर प्रदेश के जला बहराईच विकास खंड नबाब गंज के गिराम पंचेत लजमन पुरुका है बनवाएगा सामदाईग सोचाले और काली कलुप नरेगा द्वारा करवा करवा करवाय परणचाईद भवन का हो रह है निर्माड परदान साब सफाई पर नहीं देते हैं ध्यान गाउं में साब सफाई को लेकर जनता है काफी परेशान बहराईच से अहमद हुसेन की खास रिपोर्ट मैं इस वक्त उत्तर परदेश जिला बहराईच के विकास खंड नबाब गंज के यह लश्मन पूर गिराम पंचय जहां पर परदान द्वारा समदाईग सोचाले बनाया गया है चलिए मैं उसको कैमरा के माध्यम से दिखाना चाहता हूं सोचाले के बारे में परदान जी से बात करना चाहता हूं कि क्रिश्ण बहादूर यह बताईए यह जो सोचाले समुदाईग जो सरकार द्वारा दिया गया है इसमें कौन सा इटा लगा है और यह किस फंड से आपको पैसा मिला है और किस तरीके से बनवाया गया ठेका परशनल बनवाये हैं आप खुद बनवाये हैं चलिए मैं इसके मिसे में इस्टा मार दो गिरामलों से बात करना चाहूं क्या नाम है भाई साहब आपका दीनानात पांडे यह बताईए यह कौन सा गिराम पंचैत है लश्मन पूर सलार पूर यह परदान द्वारा जो सोच कारी मिली है हमको कि यह ग्राम पंचैत लश्मन पूर सलार पूर है जहां पर यह नबाब गंज ब्लाक में प्रधान द्वारा जो काम करवाया गया है यानि अभी तक पुरान रूप से कंपलिट हो गया है फिराल के लिए थोड़ा कुछ दिक्कतें आ रही है उसको भी प्र समुदाइक सोचाले तो आपका बन गया है और यह पंचैत भवन बन रहा है और यह जो है इसकूल का जो काया कल्प जो उसका आप करवाए हैं अच्छा यह बताइए मोहते जी मैं आपसे जानकारी लेना चाहिता हूं यह उसका बजट कितना आया था इसका पांच लाग ती सजार यानि यह ठेका द्वारा बना है या फिर नरेगा द्वारा लेवरों को पैसा किस तरीके से दिया गया है चलिए मैं इस वक्त लचमन पूर प्राटमिक बिद्याले लचमन पूर विकास खंड नबाब गन जिला बहराईच में इस वक्त मौजूद हूं यानि प्रधा अधूरा था वो पूरा हो गया है कि प्रधान जी जो गिरामों के द्वारा हमको जानकारी मिली है कि कुछ आपके मजरूम में ये गिराम पंचेक के कुछ मजरूम है जो काम अधूरे पड़े हूँ